महाकालेश्वर मंदिर प्रबंध समिति के द्वारा कोविड वैक्सीनेशन का लाभ दर्शनार्थियों द्वारा लिया जा रहा है। श्री महाकालेश्वर मंदिर प्रबंध समिति द्वारा प्रतिदिन मंदिर दर्शन हेतु आने वाले दर्शनार्थियों का कोविड-19 का वैक्सीनेशन किया जा रहा है। श्रद्धालुओं की सुरक्षा व कोविड के नियमों का पालन करने हेतु महाकालेश्वर मंदिर में श्रद्धालु हेतु शंख द्वार के पास फैसिलिटी सेंटर में वैक्सीनेशन की व्यवस्था की गई है। दर्शनार्थियों द्वारा इस व्यवस्था की सराहना की जा रही है। साथ ही श्रद्धालुओं ने इस व्यवस्था को श्री महाकालेश्वर भगवान के प्रसाद का रूप बताया है और कहा है कि मंदिर परिसर में इस व्यवस्था का लाभ लेकर वह प्रसन्न है और श्री महाकालेश्वर मंदिर प्रबंध समिति को इस कार्य हेतु धन्यवाद ज्ञापित करते हैं।
मैं इधर महाकाल के दर्शन करने के लिए आया था, पर महाकाल ने मेरे को दो दो आशीर्वाद दे दिए कि उनके दर्शन भी हो गए और साथ में वैक्सीनेशन भी हो गया मेरा यहाँ पे सेकंड डोज। तो मेरे को बड़ा अच्छा लग रहा है कि मेरे को दो दो आशीर्वाद मिले आज। मैं इंदौर से साइकिल से आया हूँ और यहाँ से अब उज्जैन से मैं ओंकारेश्वर जाऊँगा साइकिल से।
श्री महाकालेश्वर मंदिर प्रबंध समिति के प्रशासक गणेश कुमार धाकड़ ने जानकारी देते हुए बताया कि आशीष सिंह अध्यक्ष एवं कलेक्टर श्री महाकालेश्वर मंदिर प्रबंध समिति के दिशा निर्देश में मंदिर परिसर में वैक्सीनेशन सेंटर स्थापित किया गया है, जिसका श्रद्धालुओं द्वारा दोहरा लाभ प्राप्त किया जा रहा है। 16 सितंबर को कोविड-19 का वैक्सीनेशन मंदिर के फैसिलिटी सेंटर में प्रारंभ किया गया है, जिसके पहले दिन समाचार लिखे जाने तक 112 से दर्शनार्थियों ने इस सुविधा का लाभ लिया है। जिसके पहले दिन समाचार लिखे जाने तक 112 दर्शनार्थियों ने सुविधा का लाभ लिया है। ज्ञात हो कि मंदिर में दर्शन हेतु आने वाले श्रद्धालुओं के कोविड वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की जांच की जा रही है। जिन श्रद्धालुओं को प्रथम या द्वितीय वैक्सीन का डोज नहीं लगा है तो ऐसे श्रद्धालुओं का वैक्सीनेशन किया जाकर दर्शन हेतु प्रवेश दिया जा रहा है।